Hello friends, good morning, welcome back to StudyLy. अपनी लेक्चर सीरीज़ को कंटिन्यू करते हैं। आज लेक्चर सीरीज़ में बेसिकली हमने Jammu and Kashmir की, अ, Jammu and Kashmir के बारे में डिस्कशन करना शुरू की है। पहली वीडियो में हमने HISTORY के बारे में डिस्कस किया था Jammu and Kashmir की। अ, आज की वीडियो में हम Geography डिस्कस करते हैं। वो जो HISTORY वाली वीडियो है उसकी सीरीज़ भी चलती रहेगी साथ-साथ में, बट हमारा प्लान ये है कि HISTORY, Geography, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स ये सब हम साथ-साथ में कवर करते रहें ताकि एक साथ बर्डन ना पड़े स्टूडेंट के ऊपर। तो आज की वीडियो में हम Geography कवर करने वाले हैं। Geography में हम देखेंगे Physiography के बारे में, Soils के बारे में, mountains के बारे में, mountains के अंदर जो passes हैं उनके बारे में। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं Location के बारे में। अब अगर Jammu and Kashmir और Ladakh की यूटीज़ की बात करें तो ये स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है नदर्न पोर्शन ऑफ India में। जो India का नदर्न मोस्ट पोर्शन है वहाँ पे लोकेटेड हैं ये, अ, यूटीज़ दोनों। अब इन यूटीज़ की latitude और longitude की अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली लैटिट्यूडनल एक्सटेंट अगर देखते हैं तो 32.15 degree से लेके 37.05 degree तक इनकी लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है, ठीक है। और अगर लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट को देखते हैं तो 72.35 degree से लेके 83.20 degree ईस्ट तक इनकी लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है। ओके, अगर टोटल एरिया की बात की जाए दोनों यूनियन टेरिटरीज का मिला के, that is the union territory of Jammu and Kashmir and union territory of Ladakh, तो ये एरिया हमारे पास आता है total two thousand, oh sorry, two lakh twenty two thousand two hundred thirty six square kilometres. इसमें से, इसमें इंक्लूडेड एरिया वो है जो Pakistan की ऑक्यूपेशन, इलीगल ऑक्यूपेशन के अंडर है, और जो China की इलीगल ऑक्यूपेशन के अंडर है वो भी एरिया इसके अंदर इंक्लूडेड है। अब Pakistan ने कितना एरिया इलीगली ऑक्यूपाई किया हुआ है India का, that is 78,114 square kilometres. और जो China ने ऑक्यूपाई किया हुआ है दैट इज 37,555 square kilometres. अब Pakistan का जो एरिया 78,000 मैंने आपको ऊपर बताया, उसमें से Pakistan ने 5,180 sq kms जो एरिया है वो इलीगली हैंड ओवर कर दिया China को एज अ गिफ्ट। ओके, अब अगर इनके बॉर्डर एरियाज की बात की जाए Jammu and Kashmir और Ladakh की यूटी की, तो, अ, इनका बॉर्डर शेयर होता है Pakistan के साथ, Afghanistan के साथ और China के साथ, ठीक है। तो आगे देखते हैं कनेक्टिविटी की अगर बात करते हैं Jammu and Kashmir की स्टेट की, तो जो कैपिटल सिटीज़ हैं Jammu और Kashmir की और Ladakh की, श्रीनगर और Jammu, इसको रेस्ट ऑफ द कंट्री के साथ वेल कनेक्ट किया गया है नेशनल हाईवे वन ए के साथ। ओके, अब कनेक्टिविटी की अगर, अ, रेलवेज़ की बात की जाए तो डेफिनेटली रेलवेज़ भी कनेक्ट करती है मेजर सिटीज़, अ, जो हमारे कंट्री की जितनी भी मेजर सिटीज़ है उसके साथ कनेक्ट करती है Jammu and Kashmir को। ओके, अगर डिस्ट्रिक्ट्स की बात की जाए Jammu and Kashmir यूटी में कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो there are 20 districts in, uh, UT of Jammu and Kashmir. Ladakh की बात की जाए तो उसमें 2 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। अब इन डिस्ट्रिक्ट्स को फर्दर डिवाइड कर दिया जाता है तहसील्स के अंदर, ब्लॉक्स के अंदर, म्यूनसिपैलिटीज़ के अंदर, टाउन्स के अंदर, notified area committees and villages. Okay, just for the sake of administration. Just आपने पढ़ा होगा एंशिएंट India में, अ, या मेडिवल India में, जैसे परागना, सरकारास को परागना में डिवाइड करते हैं, परागना को फिर विलेजेस में डिवाइड करते हैं फॉर एडमिनिस्ट्रेशन। उसी तरह से यहाँ पर भी, अ, डिस्ट्रिक्ट्स को तहसील में डिवाइड करते हैं, तहसील्स को ब्लॉक्स में, ब्लॉक्स को म्यूनसिपैलिटीज़ में। ठीक है, आई गेस ये आपको समझ आ गया होगा। तो हम आगे देखते हैं। अब जोग्राफिकल जोन्स की बात की जाए तो 4 जोग्राफिकल जोन्स हैं जिसमें Jammu and Kashmir और Ladakh की यूनियन टेरिटरी को डिवाइड किया गया है। Your first is sub mountain and semi mountain plain, ठीक है, इसको हम ड्राई बेल्ट भी बोलते हैं। Second is the Shivalik ranges, okay, so the third is high mountain zone जिसके अंदर कश्मीर वैली आती है, पीर पंजाल रेंज और उसके ऑफ शूट्स इंक्लूडिंग डोडा, पुंछ, राजौरी डिस्ट्रिक्ट्स और कठुआ और उधमपुर डिस्ट्रिक्ट्स के जितने भी पार्ट हैं। ठीक है, this was the third division. और अगर फोर्थ डिवीजन की बात की जाए तो दैट इज जो इंडस रिवर है उसका जो मिडल रन है जिसके अंदर लेह और करगिल आते हैं, that is the fourth geographical zone of Jammu and Kashmir and Ladakh. ठीक है, तो आगे देखते हैं। Jammu and Kashmir and Ladakh comprising 3 distinct climatic regions. अब क्लाइमेट की अगर बात की जाए तो Jammu and Kashmir और जो Ladakh का क्लाइमेट है उसको बेसिकली हम 3 भागों में डिवाइड कर सकते हैं। First is Arctic cold desert areas of Ladakh. Okay, अगर एग्जाम में आपको पूछा जाता है Ladakh के अंदर क्या क्लाइमेट है तो यू हैव टू टेल कि वहाँ पर आर्कटिक क्लाइमेट होता है, कोल्ड डेजर्ट होती है वहाँ पे। ठीक है, कश्मीर वैली के टेम्परेचर, अ, क्लाइमेट की अगर बात की जाए तो that is the temperate type of climate, और अगर जम्मू रीजन की बात की जाए तो that is sub tropical climatic regions. ठीक है, अब एल्टीट्यूड की अगर बात की जाए तो एल्टीट्यूड में बहुत ज़्यादा वेरिएशन है from region to region. Minimum altitude above sea level की अगर बात की जाए तो that is 1000 feets and it ranges from 1000 feet to 28,200 feet above the sea level. ठीक है, आ, आगे देखते हैं। क्लाइमेट वेरीज फ्रॉम ट्रॉपिकल्स इन, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ जी, जम्मू प्लेन्स में जो टेम्परेचर होता है वो ट्रॉपिकल होता है, अ, और जो सेमी आर्कटिक टेम्परेचर होता है वो Ladakh में पाया जाता है, और जो कश्मीर और जम्मू के माउंटेन एरियाज हैं, ठीक है, कश्मीर और जम्मू के माउंटेन एरियाज, वहाँ पर टेम्परेट टाइप ऑफ क्लाइमेट पाया जाता है। ठीक है, जिस तरह से पहले पॉइंट में मैंने आपको बताया था 3 तरह के क्लाइमेट्स हैं जम्मू में, Jammu and Kashmir और Ladakh में, आर्कटिक, टेम्परेट और सब ट्रॉपिकल। ठीक है, तो ये उसकी फर्दर एक्सप्लेनेशन है। रेनफॉल की अगर बात की जाए तो मिनिमम रेनफॉल जो इस रीजन में होता है दैट इज़ 92.6 mm, और ये 92.6 mm रेनफॉल लेह में होता है। मैक्सिमम रेनफॉल की अगर बात की जाए तो वो जम्मू में होता है, दैट इज़ 1115.9 mm। और जो श्रीनगर का रेनफॉल है that is between the two, that is sixty, uh, six fifty point five M M. अब ये जो, अ, यूटीज़ हैं दोनों, अ, Jammu and Kashmir और लद्दाख की, इसका मेजर पोर्शन हिमालय mountains का पार्ट है। ओके, अब ये जो दोनों यूटीज़ हैं, ये इनके अंदर अगर रॉक्स की कंपोजिशन की बात की जाए तो इनके अंदर ओल्डेस्ट पीरियड ऑफ अर्थ जो रॉक्स पाई जाती है, सबसे ओल्डेस्ट रॉक्स वो भी पाई जाती हैं, और सबसे यंगेस्ट रॉक्स जो होती हैं वो भी पाई जाती हैं। सो, आगे देखते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं Soils के बारे में। हमारे Jammu and Kashmir में किस तरह की Soils अवेलेबल हैं, कोई, अ, किस तरह की Soils पाई जाती हैं। बेसिकली तीन मेन टाइप्स की सॉइल पाई जाती हैं Jammu and Kashmir और लद्दाख की स्टेट में। First is your alluvial soils. ये जो एलुवियल Soils होती हैं, आपने Geography में भी पढ़ा होगा इनको, ये बहुत प्रोडक्टिव होती हैं। और, अ, ये कहाँ पाई जाती हैं जम्मू में? ये बेसिकली जो सदर्न प्लेन्स हैं हमारे जम्मू रीजन के, वहाँ पर पाई जाती हैं एलुवियल Soils। और विद दिस जो कश्मीर की, अ, वैली बॉटम है, वैली बॉटम ऑफ कश्मीर है, वहाँ पर भी एलुवियल Soils पाई जाती हैं। और झेलम और चनाब की जो ब्रांचेस हैं वहाँ पर भी एलुवियल Soils पाई जाती हैं। अब these are quite productive, quite fertile soils. Okay, इसलिए यहाँ पर राइस और वीट की कल्टीवेशन होती है और काफ़ी अच्छी प्रोडक्शन भी होती है। अब ये एलुवियल Soils जो होती हैं ये बनती कैसी हैं? बेसिकली एलुवियल Soils जो होती हैं वो सैंड, सिल्ट और मड जो रिवर्स अपने साथ फ्लड्स के दौरान लेकर आते हैं उनसे बनती हैं। आगे देखते हैं दूसरी तरह की सॉइल है हमारी करेवा सॉइल। ये फ-, आपकी फ्लैट और लो माउंट्स जो होते हैं वहाँ पर पाई जाती है। ये सॉ-, अ, सॉइल जो होती है कश्मीर और किश्तवाड़ के रीजन में पाई जाती है। किश-, अ, कश्मीर और किश्तवाड़ के अलावा पंपोरे, मतान, तराल, कुलगाम, काजीगुंड, इन एरियाज में भी करेवा Soils पाई जाती है। अब करेवा Soils के बारे में आपको पता होगा, ये वर्ल्ड फेमस है किस चीज़ के लिए? सैफरॉन कल्टीवेशन के लिए। यहाँ पे सैफरॉन कल्टीवेट किया जाता है, यहाँ पे फ्रूट्स भी कल्टीवेट किए जाते हैं। फ्रूट्स कौन-कौन से किए जाते हैं cultivate? Almonds, apples, walnuts, pears, ये सारे फ्रूट्स यहाँ पे कल्टीवेट किए जाते हैं। ये बेसिकली परमिएबल Soils होती हैं। आगे देखते हैं hill soils. This is the third classification of soil जिनको बोलते हैं hill soil. Hill soils basically acidic होती हैं नेचर में और इनके अंदर ज़्यादा पोटाश, फॉस्फोरस, लाइम नहीं होता है। Means these soils are deficient, ये डेफिशिएंट होती हैं पोटाश में, फॉस्फोरस में और लाइम में, ठीक है, इन चीज़ों में डेफिशिएंट होती हैं। ये Soils पाई कहाँ जाती हैं? जो 700 मीटर अबव सी लेवल एरियाज होते हैं वहाँ पर ये सॉइल पाई जाती है। और इन Soils में मेज़, पल्सेस, ऑयल सीड्स, इनकी खेती की जाती है। ये चीज़ें कल्टीवेट की जाती हैं यहाँ पे। यहाँ पे हमें ऑर्चर्ड्स भी मिलते हैं एप्पल्स के, वॉलनट्स और पियर्स, इन्हीं Soils के अंदर थ्राइव करते हैं। ओके, सो आई गेस ये आपको समझ आ गया होगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़ा Physiography को आगे कंटिन्यू करेंगे, mountains वगैरह देखेंगे, passes वगैरह देखेंगे। तो तब तक अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड, uh, बाय बाय।